Hello students, this is video number 20 of geometrical optics और इसके अंदर हम TOTAL INTERNAL REFLECTION को और थोड़ा सा स्टडी करेंगे और उसकी एक बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन OPTICAL FIBRE को डिस्कस करेंगे। इसके ऊपर कुछ थ्योरेटिकली मैंने लिखा हुआ है, उसको आप रीड करोगे अच्छे से। Application of TOTAL INTERNAL REFLECTION, इसमें स्पार्कलिंग ऑफ डायमंड, डायमंड की जो ब्रिलियंस है ना, कि वो जो जिस हिसाब से वो उसकी, उसकी जो ब्राइट, उसकी जो स्पार्कलिंग है, उस वो जो एक अलग मटेरियल है जिसकी वजह से उसकी इतनी ऑर्नामेंटल वैल्यू है, उसका रीजन भी टी आई आर है। The brilliance of diamonds is due to T I R. As the mu of diamond is very large, it its critical angle is very small. क्यों भाई? क्योंकि sine I C is equal to one upon mu होता है, यानी कि जितना ज्यादा म्यू होगा उतना आईसी कम होगा, जितना आईसी कम होगा उतना ज्यादा वो क्या करेगा, उतना देखो रेज तो बहुत ज्यादा एंटर करती हैं किसी मटेरियल के अंदर, ये समझना है हमने। और हम आज एक छोटी सी बात और डिस्कस करेंगे, बड़ा इंटरेस्टिंग, इसी से रिलेटेड बात मैं आपसे और करूंगा कि जिसका जितना ज्यादा म्यू होगा, किसी भी लाइट सोर्स से, किसी भी ऑब्जेक्ट से इन्फिनाइट नंबर ऑफ रेज आती हैं और इन्फिनाइट डिफरेंट एंगल्स होते हैं। कुछ मटेरियल्स कुछ ही रेज को TOTAL INTERNAL REFLECTION शो कर पाते हैं, लेकिन, लेकिन कुछ मटेरियल्स के अंदर मेजॉरिटी एंगल्स की, किस एंगल की बात कर रहा हूं, एंगल ऑफ इंसिडेंस की, मेजॉरिटी एंगल ऑफ इंसिडेंस की जो होती है वो क्या होती है, वो उसके अंदर टीआईआर मैक्सिमम मेजॉरिटी चीजों की हो जाती है। जितना ज्यादा उसका टी, मतलब जितना आईसी कम होगा, जितना क्रिटिकल एंगल कम होगा, उतना ज्यादा टीआईआर ज्यादा होगा। ये क्या मतलब हुआ टीआईआर ज्यादा होगा? उतनी ज्यादा रेज का टीआईआर ज्यादा होगा। अगर आप TOTAL INTERNAL REFLECTION की डायग्राम को अगर अंडरस्टैंड करो तो उसके अंदर क्या था, आपको याद होगा जो हमने स्टार्ट किया था। एक रे थी यहां, एक ऑब्जेक्ट जो लाइट सोर्स था, यहां से रे गई, कुछ बाहर आ गई, यहां से गई वो भी बाहर आ गई, यहां से गई वो बिल्कुल 90 डिग्री हो गई, यहां से गई वो टीआईआर हुआ। तो ये जो वैरायटी ऑफ रेज हैं, इनका टीआईआर नहीं ना हुआ, इनका टीआईआर नहीं हुआ। तो टीआईआर ज्यादा होने के चांसेस कब हैं? जितना ज्यादा उसका म्यू होगा, क्योंकि ये वाला एंगल, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस कम पड़ गया, ये वाला एंगल ऑफ इंसिडेंस कम पड़ गया, ये बिल्कुल क्रिटिकल था, क्रिटिकल से कम वाले जितने भी थे वो सब में टीआईआर नहीं हुआ। लेकिन डायमंड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बहुत लार्ज है, इसलिए उसका क्रिटिकल एंगल बहुत स्मॉल है, इसलिए जितनी भी रेज इधर से निकलेंगी इससे वो सारी की सारी टीआईआर करेंगी, यानी कि अंदर ही लाइट समा जाएगी और वो खुद एक लाइट सोर्स की तरह नजर आएगा, एक स्पार्कलिंग ऑब्जेक्ट नजर आएगा। That is why diamond has got its importance in ornaments. ये बात आपने समझी। मिराज आपने पहले से पढ़ा हुआ है, इसलिए मैं उसके बारे में ज्यादा बात नहीं करूंगा, ठीक है। मिराज के ऊपर आप खुद इसमें थोड़ा इसको आपने पढ़ा हुआ है, इसको अभी नहीं मैं डिस्कस कर रहा, ठीक है। अभी ये टाइम नहीं मुझे परमिट कर रहा कि मैं ये सब बात करूं, जो इंटरेस्टिंग बातें होंगी वो मैं आपसे प-, करूंगा, ठीक है। Necessary conditions for T I R, ये आप पढ़ोगे तो आपको पढ़ते ही समझ आ जाएगा। ये मैंने आपको वीडियो के अंदर पहले भी बताया, relation between critical, uh, angle and, अभी मैंने जिसके बारे में बात भी की, ठीक है। फिर उसके बाद ये सब टी आई आर के बारे में ही लिखा है जो आप पढ़ सकते हो। टी आई आर ये मैंने करा दिया आपको, ठीक है। इसमें यस ये इंपॉर्टेंट था, ये कैसे मिस हो गया, ये देखो, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है OPTICAL FIBRE, ठीक है। OPTICAL FIBRES, OPTICAL FIBRE जो है ना, देखो उसकी कंस्ट्रक्शन वगैरह आप पढ़ो, ठीक है, उसकी कंस्ट्रक्शन वगैरह आप पढ़ो, उसको अच्छे से, कुछ नहीं है उसके अंदर, बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से याद करना है। बहुत बड़ा फील्ड है OPTICAL FIBRE। जितना इंटरनेट, जितना मोबाइल पे जो भी काम आप करते हो, डेटा, वॉइस, वीडियो, सबका सब पॉसिबल किसने करके रखा है? फाइबर ने। नेवर थिंक कि जो आपका मोबाइल चलता है ये सैटेलाइट्स के साथ चलता है। आपका टीवी सैटेलाइट से चलता है, लेकिन आपका मोबाइल सैटेलाइट से नहीं चलता। आपकी पूरी अर्थ के ऊपर OPTICAL FIBRES बिछा दी हैं कंपनीज ने, चाहे वो जियो हो चाहे जो मर्जी हो, उन्होंने सब OPTICAL FIBRE से ही काम किया है। Now you can see this is like a revolution in the world कि आप कहीं से भी बैठ के किसी के साथ भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हो, वीडियो कॉल कर सकते हो, बिना, बिना ज्यादा चार्जेस पे किए हुए। This is the most important part. तो जो OPTICAL FIBRE है, this made it possible. पूरे अर्थ जो आप सोच नहीं सकते, समंदर के नीचे, सीज के नीचे, ओशंस के नीचे हम लोगों ने आई OPTICAL FIBRE, पूरी अर्थ OPTICAL FIBRE के साथ बिछा के रखी हुई है। और इस पूरे OPTICAL FIBRE का मैप आप गूगल करो तो आपको दिख जाएगा। तो OPTICAL FIBRE is a very interesting concept, ठीक है। जितना भी आप मोबाइल, आप जब ये जियो आजकल ये लगा रहे हैं ना, इसका four G, sorry four G नहीं, वाईफाई, जियो वाईफाई, इसको भी आप देखोगे ये सब OPTICAL FIBRE से है। वो केबल जो कनेक्ट करते हैं आपके घर के अंदर, वो सब OPTICAL FIBRE है, ठीक है। तो वो OPTICAL FIBRE क्या कर पाती है, उससे क्या एक्सपेक्टेड है, बहुत ज़्यादा डिटेल्स नहीं हम पढ़ सकते। इसके ऊपर पूरी इंजीनियरिंग है, पूरी दो साल लोग इसके ऊपर एम टेक करते हैं OPTICAL FIBRE communication के ऊपर। इसमें बहुत रिसर्च है, इसमें अभी चल रहा है। हम तो जस्ट इंट्रोडक्शन पढ़ रहे हैं ट्वेल्थ क्लास में और इसको ज़रा अच्छे से अंडरस्टैंड करेंगे। ये भी कहानी किसकी है, TOTAL INTERNAL REFLECTION की है। तो ये, ये कहानी आप रीड करोगे। OPTICAL FIBRE के अंदर ये देखो, propagation of light through a, ये जो पहले था ये था उसकी कंस्ट्रक्शन के बारे में कि कैसे वो बनाते हैं, ये याद करना है आपने, ठीक है, लेकिन इंपॉर्टेंट है बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से, अच्छे से ये डायग्राम वगैरह सब अच्छे से पढ़नी है आपने, ठीक है, ये सब अच्छे से पढ़नी है, इसके ऊपर जो लिखा हुआ है वो सब पढ़ना है, तो इसको अच्छे से थ्री मार्क्स के लिए प्रिपेयर करके रखना है OPTICAL FIBRE को, ठीक है, अच्छे से कंस्ट्रक्शन को। फिर आती है बात प्रोपगेशन ऑफ लाइट कैसा होता है। देखो टी आई आर हो रहा है, ठीक, टी आई आर क्या हो रहा है, यहां से लाइट एंटर करी, ठीक है, लाइट एंटर करी, फिर क्या हुआ, अंदर रिफ्रैक्शन हुई। मैं डिटेल में समझाऊंगा आपको, डिटेल में इसका पूरा डेरिवेशन करके दूंगा कि इसकी, इसका कितना रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होना चाहिए कि आपका मैक्सिमम आपका टी आई आर हो जाए, ठीक है। तो ये आ गया, ये सब ये, ये, ये ऐसे अंदर ही घूमती रहती है, लाइट अंदर ही चलती रहती है और यहाँ से फिर बाहर निकलती है। मतलब ये एक पानी के पाइप की तरह है, चाहे जितना मर्जी फोल्ड कर लो पाइप को इधर से उधर, ठीक है, फोल्ड कर लो, यस, कुछ नहीं प्रॉब्लम, ये इधर से कि पानी इधर से एंटर करे तो यहाँ से बाहर निकले, ठीक है, दिस इज एक्सपेक्टेड। तो वही OPTICAL FIBRE काम करती है, इसके अंदर से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स फ्लो करती हैं। Light is also electromagnetic wave, इसके अंदर से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जाती हैं, ठीक है। और यहां से आपसे मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव क्या है, जितना भी आपका वॉइस है, वीडियो है, डेटा है, वीडियो है, डेटा है, जो भी आप मोबाइल में मैंने आपको पहले ही बताया, ये जितना भी है ना, ये सबको कन्वर्ट किया जाता है किसमें, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में, so that they can travel through the OPTICAL FIBRES। और OPTICAL FIBRE की क्या खासियत है कि कितना भी टेढ़ा मेढ़ा कर लो ये जाएगा ऐसे ही, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स इसमें से जाएंगी, यहाँ से एंटर करेंगी और दूसरी साइड से निकलेंगी। वो कौन पॉसिबल कर पा रहा है, दिस टी आई आर जो मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन किया, ठीक है, ये बात आ गई। फिर उसके बाद आपको क्या एक्सप्लेन करना है मुझे एक और बात को कि, अ, इससे, इससे क्या एक्सपेक्टेड है कि कहीं से भी अगर जब ये एंटर करे तो कहीं पे भी ये बाहर ना निकलने पाए। तो बाहर कब नहीं निकलने पाएगी, जब ये टी आई आर होता रहेगा। तो टी आई आर की ये बेस्ट एग्जाम्पल है। एक्सपेक्टेड यही है कि एक बार इंसिडेंट रे यहाँ से एंटर करे तो बस बाहर जाके यहाँ से निकले, इसमें लॉसेज वगैरह भी कुछ नहीं होते हैं, ठीक है। तो ये there is no loss in intensity in TIR, the optical beam is of as much intensity of मतलब उतना ही इंटेंसिटी, जितनी इंटेंसिटी से वो अंदर एंटर किया जाता है उतनी इंटेंसिटी के साथ वो बाहर आता है। इसको अच्छे से प्रिपेयर करके रखो। फिर मैं आपको अब इसकी टेक्निकलिटी बताता हूँ, उसके अंदर से हम इस बात को ज़रा समझते हैं कि किस तरह से ये पॉसिबल हो पाता है। उसके ऊपर एक, उसके ऊपर एक बार क्वेश्चन भी पूछा गया है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, ठीक है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में जेई एडवांस में पूछा था वो क्वेश्चन, ठीक है, उसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे, ठीक है, जेई एडवांस में पूछा हुआ है। अभी मैं जो डिस्कस करूंगा उसके थ्रू आपको थोड़ी सी इसकी बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी, और वैसे भी टी आई आर को लेके आपको काफ़ी कुछ समझ आएगा, उस, उस, अ, उसको अंडरस्टैंड करते हैं आप।
ये समझने से पहले OPTICAL FIBRE को मैं एक इंफॉर्मेशन आपको देना चाहता हूँ, उसको ज़रा ध्यान से सुनोगे आप। ए, एक दो इन्फॉर्मेशन हैं जो, अ, आपको पता होनी चाहिए इससे पहले, OPTICAL FIBRE को समझने से पहले। वो क्या है, हमने ये पढ़ा, ध्यान देना प्लीज़, हमने ये पढ़ा कि जब आपका एंगल यहाँ पे आईसी हो, ये डेंसर मीडियम, ये रेयरर मीडियम, ठीक है, यहाँ पे ये एंगल मैंने क्या बोला, it is I C, exact I C हो, तो आपकी जो, आपका जो रिफ्रैक्टिव एंगल है, angle R equal to 90 degree होता है, है ना। रेयरर मीडियम में एंगल कितना होता है, 90 डिग्री, अगर ये आईसी हो। और आईसी इज इक्वल टू क्या होता है, आईसी इज इक्वल टू होता है साइन इनवर्स ऐसा कि 1 से छोटा नंबर आए, वो तभी आ सकता है जब ऊपर रेयरर वाला म्यू हो, तो ये हमें आता है। अब इसी कहानी को अगर मैं उल्टा कर दूँ रेयरर टू डेंसर, तो क्या ऐसी कोई बात आती है? यस, यस आती है। अगर हम, अगर हम जरा ध्यान देना प्लीज, ये सबसे इंटरेस्टिंग बात बताने वाला हूँ। अगर हमारा इंसिडेंट रे का एंगल लगभग 90 डिग्री हो, पूरा एग्जैक्ट तो 90 हो नहीं सकता, लेकिन हम इसको 90 डिग्री ही मान लेंगे, ध्यान से समझना, 90, 89 डिग्री या 89.89.9 डिग्री होता है एग्जैक्टली, क्योंकि पूरा 90 तो हो नहीं सकता। तो अगर 90 डिग्री हो, आपने मान लिया कि एंगल ऑफ इंसिडेंस अगर रेयरर मीडियम में क्या हो, 90 हो, तो डेंसर मीडियम में वो उससे कम होगा, बिल्कुल कम होगा यार। लेकिन अगर यहाँ पे रेयरर मीडियम में ये 90 डिग्री हो तो ये आईसी होता है, और आईसी अभी भी वही फॉर्मूला, तो मतलब क्या आईसी का कोई, कोई सिग्निफिकेंस है when the light goes from rarer to denser? Yes, yes. और इस ऐसी रे जो ग्र-, जो 90 डिग्री एंगल बना रही हो रेयरर मीडियम में, नहीं रेयरर मीडियम में नहीं, 90 डिग्री एंगल बना रही हो, एंगल ऑफ इंसिडेंस जब क्या हो, when angle of incidence is nearly, exactly नहीं लिख सकते हम, is nearly 90 degree, it is called grazing incidence. It is called grazing incidence, G R A Z I N G incidence.
ठीक है, तो कई बार ये वर्ड यूज़ कर लेते हैं तो हमें है छोटी सी बात लेकिन हमें पता नहीं होगा तो चलेगा नहीं। तो ये, ये आ गया आपका ग्रेजिंग इंसिडेंस, ये आपकी रिफ्रैक्टेड रे, ऐसा मतलब कि एंगल आईसी का सिग्निफिकेंस है, ऐसा नहीं कि जब रेयरर टू डेंसर जाता, TOTAL INTERNAL REFLECTION नहीं है, आप गलत नहीं सोच लेना, ठीक है। लेकिन इसका थोड़ी सी बात हम करने वाले हैं अभी, जिसके बारे में मैं आपसे बात करूंगा, आप जरा ध्यान देना अभी। देखो ये मैंने एक OPTICAL FIBRE बनाई जिससे क्या एक्सपेक्टेड है वो हम बात करेंगे। मतलब ये ऐसी फाइबर है, ठीक है, ऐसा एक, अ, केबल है, केबल बोलो आप, एक केबल, केबल मतलब वायर, जिसके अंदर मैंने जब एक एंगल ऑफ इंसिडेंस फेंका, क्या एक्सपेक्टेड है इस केबल से, क्या एक्सपेक्टेड है आप समझना जरा। इससे ये एक्सपेक्टेड है कि जो भी रे इसके अंदर एंटर करे, ठीक है, तो टी आई आर हो। तो मुझे एक बात बताओ, क्या मैं बोलूंगा कि भाई इसी एंगल पे रे इसके अंदर एंटर कराना, इसके अंदर जो लाइट एंटर करेगी वो क्या इसी, इसी एंगल पे करनी चाहिए, पर्टिकुलर 60 डिग्री पे करो तो ही टी आई आर होगा। It is very difficult then. लेकिन जबकि हम बोलना चाहते हैं, हम ये समझना चाहते हैं, हम ये बोलेंगे कि भाई लाइट जिस मर्जी इंसिडेंस रे पे एंटर करवा टी आई आर होगा ही होगा, तो मजा है ना, तो मजा है, ठीक है, टी आई आर होगा ही होगा, उसको हम समझते हैं। आप मेरी बात समझना, ये एंगल आई आ गया, आपको समझ आ गया, ठीक है। उसके बाद ये इधर टकराया, it is entering into the denser medium, तो डेंसर मीडियम में एंटर करेगा तो ये ऐसा होगा, रेयरर टू डेंसर एंटर किया, ये एंगल क्या होगा, ये एंगल आर होगा, ठीक है। देखो लाइट यहां से एंटर करी विद सम इंसिडेंस एंगल, ये आपका रेयरर मीडियम है, यहां से आपका डेंसर मीडियम स्टार्ट हो गया, ठीक है, ये म्यू की बात हमने करनी है यहां पे, ठीक है। तो ये डेंसर मीडियम स्टार्ट हो गया, ये आपका सरफेस था, ये आपका नॉर्मल हो गया, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस आ गया। समझ आई बात इतनी? अब आपको क्या देखना है कि ये आ गया एंगल आर, छोटा एंगल आई से, आई से छोटा एंगल। अब मुझे बताना है यहां पे कि अब जो ये आर आ गया ना, ये आर आ गया, फाइन। अब देखो एंगल आर तो हमें पता चल गया। अब ये जब यहां टक्कर खाएगी ये वाली रे, अब इसके बाहर ना जाए, इसलिए एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या बना, ये यहां देखना है अब आपने, ठीक है। अब आपने यहां देखना है, अब यहां देखेंगे, देखो यहां से मैं गलत बना रहा था, यहां पे आएगा इस तरह से ये नॉर्मल है आपका सरफेस, ये है ना, जब सरफेस ये है तो ये नॉर्मल है, तो ये आ गया एंगल आर, छोटा हो गया एंगल आर, ये समझना है आपने प्लीज, ठीक है। आप ये यहां टक्कर खाई, अब इस सरफेस के लिए ये इंसिडेंस रे हो गई, समझना है प्लीज। जब इस सरफेस के लिए होगी तो ये आपका नॉर्मल बनाऊं पहले मैं, जैसे ही नॉर्मल बनाया तो आपको पता चल गया ये एंगल जो हुआ ये 90 माइनस are हो गया, मतलब इस सरफेस के लिए आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या है, 90 माइनस are. क्या है, 90 माइनस are. ये सबसे इंपॉर्टेंट बात, पहली बात तो आपको पता चल गई कि this is 90 minus are, ठीक है, ठीक है जी, समझ आ गया 90 माइनस are. ये जो इस सरफेस पे हम चाहते हैं कि यहां से ये कभी भी बाहर ना निकले, तो इसलिए क्या होना चाहिए, ऐसा आएगा, सॉरी यहां तक जाएगा, ये एंगल भी क्या होगा 90 माइनस are, वो तो होना ही चाहिए। फिर जब यहां आए तो यहां पे भी ये के भी ये क्या हो गया 90 माइनस are, फिर आगे जाएगा तो ये भी क्या हो गया 90 माइनस are, और TOTAL INTERNAL REFLECTION होती रहे। For this to happen, for this to happen 90 minus R should be greater than IC, should be greater than IC. अब प्रॉब्लम ये है, समझना है हमने कि यार ये तो आर जो है ये तो डिपेंड करेगा किसके ऊपर, आई के ऊपर। आर जो है वो तो आई के ऊपर डिपेंड कर रहा है। मैं ये चाहता हूं कि चाहे जो मर्जी इंसिडेंट रे हो जाए, मैं ये चाहता हूं कि यहां पे चाहे जो मर्जी इंसिडेंस एंगल हो जाए, ये तो हमने ऐसे आई लिया था, जो मर्जी हो जाए यहां से लेके यहां तक कोई भी, कोई भी, तो आपका सुनो, तो आपका जो है TOTAL INTERNAL REFLECTION तब भी होती रहनी चाहिए। फाइन, जितना अब उसके लिए हम क्या चाहते हैं, उसके लिए हम चाहते हैं कि 90 माइनस are की मिनिमम वैल्यू भी, क्या 90 माइनस are की मिनिमम वैल्यू भी आईसी से बड़ी हो, कम से कम वैल्यू भी किसी भी रे के लिए, किसी भी रे के लिए, मैंने कहा ना बहुत सी, बहुत सी रेज अंदर एंटर करेंगी, हम चाहते हैं कि सबकी सब रेज जो मैं अंदर एंटर करवाऊं सब पे क्या हो, TOTAL INTERNAL REFLECTION हो, या जो मर्जी रे पे एंगल ऑफ इंसिडेंस आए, लेकिन हर जगह क्या होना चाहिए, टीआईआर होना चाहिए। और हर एक टीआईआर होने के लिए दिस 90 माइनस are की minimum value should be greater than क्या, आईसी। इतनी बात समझ आ गई। फिर 90 माइनस are की मिनिमम वैल्यू का मतलब हुआ, क्या मतलब है 90 माइनस are की मिनिमम वैल्यू, मतलब आर की मैक्सिमम वैल्यू, क्या आर की मैक्सिमम वैल्यू 90 माइनस आर की मिनिमम वैल्यू कब होगी? 90 माइनस आर की मिनिमम वैल्यू तब होगी जब आर क्या होगा, मैक्सिमम होगा। देखो ऐसे लिखो, 90 माइनस आर मिनिमम कब होगा, ये अपनी लैंग्वेज में लिख के रखो प्लीज। 90 माइनस आर मिनिमम कब होगा? जब आर मैक्सिमम होगा। आर मैक्सिमम कब होगा? आर मैक्सिमम कब होगा? जब आई मैक्सिमम होगा। आई मैक्सिमम क्या हो सकता है? 90 डिग्री। आई मैक्सिमम क्या हो सकता है? 90 डिग्री। तो इतनी बात तो हमें समझ आ गई कि आई मैक्सिमम क्या होगा, 90 डिग्री। ठीक है, आई मैक्सिमम 90 डिग्री। अच्छा, 90 माइनस आर जो है, ठीक है, 90 माइनस आर इज मिनिमम, मैं खुद लिखवा रहा हूं आपको, is minimum when 90 minus R is minimum when R is maximum. और आर तो इंडिपेंडेंट बॉडी थोड़ा है, आर तो डिपेंड करता है कि मैं एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या रख रहा हूं। And R is maximum when I is maximum and I has a maximum value of 90 degree. खत्म बात ये होगी कि आई की ज्यादा से ज्यादा वैल्यू क्या हो सकती है, 90। तो इसका मतलब 90 डिग्री पे जो आर मिलेगा, अच्छा एंगल ऑफ, ये पहले इतना हम लिख लेते हैं। अब यहां एक और चीज लिखो, when I is equal to 90 degree R is equal to IC। ये टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैंने बताया आपको। When I is equal to 90 degree, I R is equal to IC, मतलब आर की मैक्सिमम वैल्यू आईसी ही हो सकती है और कुछ नहीं हो सकती। आर की मैक्सिमम वैल्यू जो है वो आईसी ही हो सकती है और कुछ नहीं हो सकती। ये हमने यहां से प्रूव किया। This is very interesting part जो आपको समझ आना चाहिए। फिर से वापस चलते हैं। 90 माइनस आर की मिनिमम वैल्यू भी आईसी से बड़ी होनी चाहिए। अभी मैंने प्रूव किया कि आर की मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकती है, IC should be greater than IC. ठीक है, 90 should be greater than 2 IC, IC should be लेस देन 45 डिग्री, ये आ गया। इसलिए मुझे चाहिए कि भाई अगर आप चाहते हो OPTICAL FIBRE बनाना जिसके अंदर TOTAL INTERNAL REFLECTION हो हर एक एंगल ऑफ इंसिडेंस पे, तो आपको ऐसा मटेरियल लाना पड़ेगा OPTICAL FIBRE का जिसका क्रिटिकल एंगल 45, क्योंकि क्रिटिकल एंगल जो है वो किसी एंगल ऑफ इंसिडेंस, किसी भी एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन की प्रॉपर्टी नहीं है, वो मटेरियल की प्रॉपर्टी है। तो इसलिए अगर आपको आईसी क्या चाहिए, अगर आपको आईसी क्या चाहिए लेस देन 45 डिग्री, इसका मतलब, इसका मतलब भी लिखो, इसका मतलब लिखो, हमें, हमें मालूम है आईसी किसके बराबर होता है, आईसी किसके बराबर होता है बताओ, आईसी इज इक्वल टू होता है आईसी लेस देन 45 डिग्री। अब मैं, मुझे मालूम है आईसी किसके बराबर होता है, sine inverse 1 upon mu less than 45 degree, क्योंकि आईसी की वैल्यू ये होती है 1 upon mu less than sine 45 degree. Mu देखो, अब एक आपको एक और चीज मैथमेटिक्स की बताता हूं अगर आपको नहीं मालूम हो तो। अब मुझे तो म्यू निकालना है ना, तो म्यू निकालने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, रेसिप्रोकल लेना पड़ेगा इसका भी और इस साइड पर भी। अगर इक्वेशन में जो भी काम कर रहे हो तो इनइक्वालिटी है, ये इक्वेशन नहीं है, ये इनइक्वालिटी की इक्वेशंस होती हैं। तो इसलिए क्या करना पड़ता है, इनमें रेसिप्रोकल दोनों जगह लेंगे। तो जब दोनों जगह रेसिप्रोकल लिया तो ये बन गया म्यू, लेकिन साइन उल्टा हो जाता है। इक्वल टू में ऐसा चक्कर नहीं होता, लेकिन याद रखना जब भी रेसिप्रोकल लो या कभी नहीं, कभी भी नेगेटिव से मल्टीप्लाई कर दो दोनों साइड, तो ये साइन उल्टा हो जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। तो मैंने लिखा one upon sine forty five degree. So mu should be greater than under root two, mu should be greater than 1.44 to achieve this. इसलिए जो OPTICAL FIBRE बनाने वाला बंदा है उसको ये दिमाग में रखना पड़ेगा कि अगर वो टोटल टीआईआर चाहता है हर एक एंगल ऑफ इंसिडेंस का, तो उसको, उसको म्यू की वैल्यू को ग्रेटर देन 1.44 रखना पड़ेगा। ये कॉन्सेप्ट है इसके अंदर जो मैंने आपको कैसे प्रूव करके बताया, प्लीज इसको अंडरस्टैंड करो। इसके अंदर कॉन्सेप्ट छुपे हैं, कितने कितने कॉन्सेप्ट इस डेरिवेशन के अंदर, छोटे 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 छोटी चीजें आपको कितनी बता दी मैंने, कहां से शुरू किया। थोड़ा सा कई बार कंफ्यूजिंग लग सकता है आपको, लेकिन मैंने इसको स्टार्ट कहां से किया, पहले मैंने आपको क्रिटिकल एंगल की कहानी सुनाई, मैंने आपको ये बोला कि आपने डेंसर टू रेयरर के लिए ही हमेशा क्रिटिकल एंगल की बात की, क्या कोई सिग्निफिकेंस उसका रेयरर टू डेंसर का भी है? बिल्कुल है। क्या था वो? ग्रेजिंग इंसिडेंस, जिसको मैंने नाम दिया। ग्रेजिंग इंसिडेंस का क्या था, मैंने नहीं, बुक्स ने नाम दिया है, ठीक है। जब एंगल ऑफ इंसिडेंस आपका नियरली 90 डिग्री हो, हम इक्वल टू 90 मान लेते हैं, तो आपका जो आर होगा वो आईसी होता है। तो यानी कि रेयरर मीडियम में आई की मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकती थी, 90।
एयर के अंदर एंगल ऑफ इंसिडेंस की मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकती है? 90। तो इसका मतलब हुआ डेंसर मीडियम के अंदर 90 डिग्री इंसिडेंस के लिए आर की मैक्सिमम वैल्यू क्या है? आईसी। ये आपने सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज प्रूव की है वो ये है कि आर मैक्स जो है वो किसके बराबर आता है? आईसी के। ये ध्यान रखना है आपने when we go from rarer to denser, when we go from rarer to denser. तो कॉन्सेप्ट बहुत था इसके अंदर, जो ये क्वेश्चन मैंने आपको करवाना था इसके अंदर ये कॉन्सेप्ट की बात थी, इसलिए मैंने आप पे इसके साथ ज्यादा बात की। ठीक है, तो ये जरा अच्छे से अंडरस्टैंड कर लो। Thank you very much.